देवरिया जिले के तरकुलवा थाना क्षेत्र के अंतर्गत जो बच्चियों के साथ छेड़खानी की हुई थी घटना चार तारीख को, जो मंचलों ने एक बाइक पे चार मंचलों ने जो ये घटना की थी, आज जिन लोगों जिन दो लोगों को जो है हाफ एनकाउंटर हुआ है। बैकुंठपुर ये गांव है और बैकुंठपुर गांव में मैं हूँ। धीरज पटेल का भी यही गांव है और उस ऋतिक का भी यही गांव, hrithik yadav का भी। मैं उस गांव में हूँ, कुछ बुजुर्ग लोग हैं, मैं इनसे राय लेता हूं कि धीरज और ऋतिक का व्यवहार क्या था, ये गांव में किस तरीके के बच्चे थे, ये जो घटना हुई है ये घटना को आप किस नज़र से देख रहे हैं, तमाम मुद्दों पे बात होगी वीडियो बने के। क्या नाम है चचा?
जोगेंद्र सिंह पटेल।
जी, क्या कहेंगे इस मामले को, इस धीरज और ऋतिक ऋतिक के बारे में क्या कहेंगे, ये प-, सबसे पहले इस घटना के बारे में क्या कहेंगे आप?
मामले में यही कहेंगे कि घटना के बारे में यही कहेंगे कि जो है यह घटना हो गई, मान लीजिए अकस्मात ये, हम्म, अ, इसके पहले जो है इस तरह का कोई घटना नहीं हुआ था, ये सब इन लोगों का कहीं नाम भी नहीं कुछ था, लेकिन अब कैसे क्या मन में इन लोगों को आया कि जो है ऐसे, लेकिन ऐसे घटना जो होती है ये बहुत निंदनीय है, ऐसे नहीं करना चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म,
अगर होता है तो अगर सीसी कैमरा में ये आ गया तब तो सामने आ गया, और जो नहीं अगर आया, आता है वो छुपा दिया जाता है, उसको भी जो है दिखाया जाए।
हम्म। तो अपराध तो किए हैं ना, किसी की भी बेटी हो, आपकी बेटी के साथ ऐसा हो तो सही है कि गलत है?
हाँ, अपराध तो किए हैं, हाँ, किसी के साथ हुआ है उसको जो है गलत है, उसको घन दिया जाए, उसको दंड दिया जाए।
हाँ, इन लोगों के पैर में गोली मारी गई है, तो इन अपराधियों के बारे में क्या कहेंगे आप?
गलती किए हैं लोग, गलती किए हैं तो उसका सज़ा उस, उन लोगों को मिला है, अब मिलना चाहिए।
हम्म। अगर ए, एक बात और उसमें आ रही थी, अगर जो बच्ची अपनी साइकिल फेंक के नहीं भगती तो ये चार लोग थे, उसके साथ और भी बड़ी घटना हो सकती थी।
हो, हो सकती थी, हो सकती थी।
व्यवहार कैसा था इन लोगों का गांव में?
व्यवहार तो इन लोगों का बहुत अच्छा था, किसी प्रकार का जो है थाने में आज तक जो है किसी प्रकार का गा-, गांव में भी किसी से झगड़ा तकरार कुछ नहीं था, गांव में भी।
थाने में नहीं, गांव का बात बताइए। हम्म। अब क्या कहेंगे सरकार से, क्या कहेंगे?
सरकार से कहेंगे अब उनको जो है माफ़ किया जाए, गलती तो कर दिए हैं लोग, उन लोगों को माफ़ी दिया जाए, अब तो गलती कर दिए हैं।
हम्म, हम्म। तो अपराधी को माफी कैसे, माफी कैसे मांग रहे हैं? अपराधी की कोई जात होती है?
आ, वही नहीं, जात तो नहीं होती है, अपराधी तो अपराधी होता है, वो अपराधी की जात थोड़ी होती है।
हाँ। हम्म,
लेकिन अब उन, उन लोगों को अरे कुछ रियायत किया जाएगा, और जो देना था दंड तो मिल ही गया है, लेकिन अब उन लोगों को कुछ जो है रियायत दिया जाए, यही बस।
हम्म, ठीक है। क्या कहेंगे ऋतिक और, अ, इसके बारे में?
हम ऋतिक के बारे में, इनके बारे में यही कहेंगे कि जो व्यक्ति हैं गलत कर रहे हैं उनकी गलती की सज़ा मिलना चाहिए।
हाँ, हाँ, हाँ,
और मैं यही कहूँगा कि भाई गलती किया है तो गलती का सज़ा मिले।
हम्म,
जो गलती ओपन नहीं होती है, मैं पुलिस से भी कहूँगा जो गलती ओपन नहीं है तो उसको ओपन करें और उसकी सज़ा दें।
हम्म, हम्म।
हाँ,
कैसे लड़के थे धीरज और ये ऋतिक? गांव में क्या व्यवहार था इन लोगों का?
गांव में व्यवहार तो ऐसा कभी बर्ताव आया नहीं था पर नहीं नहीं, एक भी नहीं।
कोई आपराधिक रिकॉर्ड था इन लोगों का? हम्म,
ये लड़का ये पहले बार ऐसा ऐसा हुआ है।
हम्म, हम्म।
हम्म।
पुलिस की कार्रवाई से आप खुश हैं?
एकदम खुश हैं।
हाँ,
कार्रवाई तो होना चाहिए, पुलिस कार्रवाई जो कर रही है अच्छी कर रही है।
हम्म, हम्म,
अगर ऐसी कार्रवाई न हो तो और अत्याचार फैल सकता है।
हम्म हम्म।
हाँ, यही तो मैं कहूँगा।
उन बेटियों को क्या कहेंगे जिन बेटियों के साथ ये बड़ी घटना होते होते बच गई? इसको देखा जाए तो बड़ी घटना होने से बच गई। अगर जो बच्चियां उन लोगों के चंगुल में फंस जाती, पकड़ में आ जाती तो बड़ी घटना हो सकती थी, हो सकती थी कि नहीं?
एकदम हो सकती थी।
हम्म।
हाँ, इस
उन बेटियों को क्या कहेंगे जो हिम्मत करके और साइकिल फेंक के भागी हैं, उन बेटियों को क्या कहेंगे आप?
हम उन बेटियों को धन्यवाद दूंगा कि अपनी साहस, अपनी शक्ति से ऐसा प्रक्रिया और इस बचाव से वो बची है।
हम्म हम्म। और गार्जियन को कुछ कहेंगे जिनके बच्चे इस तरीके का आपराधिक काम कर रहे हैं, फंसने के बाद गार्जियन कहता है कि मेरा बेटा ऐसा नहीं था, तो उन लोगों को क्या कहेंगे, उन गार्जियन को क्या कहेंगे, अपने बच्चों बच्चे के ऊपर किस तरीके से गाइड रखें?
हम हम यही कहेंगे कि जब जैसा बच्चों को गाइड रखेंगे वैसा ही उसका संस्कार मिलेगा, वैसा ही उसका विचार मिलेगा।
हम्म हम्म
अगर हम सही गाइडिंग नहीं करते हैं तभी हमारा लड़का ये सब बर्ताव करता है।
हम्म हम्म
हम उसको गाइडिंग करेंगे तो कहाँ से वो बर्ताव आएगा।
बिल्कुल। उन बेटियों को क्या कहेंगे जिनके साथ हुआ और अपनी देश के बेटियों को क्या कहना चाहेंगे, बेटियों को किस तरीके का संदेश देंगे आप?
हम संदेश यही देंगे कि हमारी बेटी हो या किसी का बेटी हो, बेटी बेटी होती है।
हम्म हम्म
हाँ, बेटी के साथ ऐसा बर्ताव नहीं करना चाहिए।
हम्म। तो पुलिस की कार्रवाई से खुश हैं ना आप?
एकदम खुश हैं कि अगर ऐसा अगर कोई कर रहा है तो ये गलत है, गलत काम करना ठीक नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
हाँ, हम यही संदेश देंगे कि जो किया है गलत काम, उसका गलत परिणाम आना चाहिए।
गांव में क्या माहौल है इस समय?
इस समय माहौल ठीक है। यही लड़का पहली बार ऐसे बर्ताव में आया है।
हम्म
हाँ, इसके पहले कोई बर्ताव नहीं था।
बिल्कुल। तो ये देवरिया की घटना थी, जैसा कि बच्चियों के साथ छेड़खानी का मामला था, कुछ गांव के लोगों का विचार था और उनके व्यवहार के बारे में बताया और इनका कहना है, ये मेरे साथ है, इनका भी कहना है कि पुलिस की कार्रवाई से ये लोग खुश हैं। अगर जो इस तरीके के लोग जो कर रहे हैं उनके साथ ऐसा होना चाहिए, कानून का जो है उनके ऊपर चाबुक चलना चाहिए। बाकी आपकी क्या राय है, आप कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दर्ज करिएगा। अभी तक वीडियो में बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।